हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। आज मैं आपके लिए सफ़ेद बालों को जड़ से काला करने के लिए एक घरेलू नुस्खा बताऊंगा और ये इतना रामबाण घरेलू नुस्खा है, अगर आप इसका प्रयोग करते हो, चाहे आपकी उम्र 10 साल है, 15 साल है या 20 साल है, 30 साल है या 50-60 साल तक है आपकी उम्र, कितनी भी उम्र है और आपके बाल कितने भी सफ़ेद हो गए हैं, ये जड़ से काला करने वाला मैं आपको एक रामबाण नुस्खा बताऊंगा। और देखिए, सबसे पहले तो ये मेरे पास आए थे और इनकी उम्र करीब 22 साल की इनकी उम्र है और 22 साल करीब ये 10 साल से सफ़ेद बालों से परेशान थे और ये काफ़ी इतने परेशान थे कि ये मानसिक रूप से भी काफ़ी परेशान होते थे, क्योंकि जब भी ये कहीं जाते थे गांव में या किसी अपने रिश्तेदारों के यहाँ जाते थे तो इनसे लोग बुढ़ा कहते थे कि भाई तू तो बूढ़ा हो गया अभी से। तो ये घर से बाहर निकलते भी नहीं थे, इतना परेशान हो गए थे। इन्होंने जगह जगह डॉक्टरों को भी दिखाया, तमाम तरह के तेल लगाए, नुस्खे लगाए, इन्होंने तमाम तरह की डाई का प्रयोग किया, मेहंदी लगाई, लेकिन जब ये डाई लगाते थे तो और ज़्यादा बाल इनके सफ़ेद हो जाते थे। लेकिन जब ये मेरे पास आए तो मैंने इनको एक तेल बताया और उस तेल में मैंने करीब तीन तरह की जड़ी बूटियाँ बताई और इनके दो महीने में ही देखिए कितने एकदम घने काले लंबे, इनके बालों की भी ग्रोथ नहीं होती थी, बाल भी रुक गए थे और एकदम अब काले घने और एकदम बिल्कुल बहुत अच्छे बाल हो गए हैं। लेकिन कुछ अभी भी, क्योंकि पाँच परसेंट बाल इनके रह गए सफ़ेद, बाकी इनको पचासी परसेंट करीब फ़ायदा है, दस पाँच परसेंट इनके बाल कुछ सफ़ेद रह गए हैं अभी भी। दो महीने से लगातार ये तेल का प्रयोग कर रहे हैं। अब देखिए, जैसे कि अभी अभी ये वाला बाल आपको दिखाई दे रहा होगा सफ़ेद, ये वाला ये वाला आपको बाल दिखाई दे रहा होगा सफ़ेद, ये वाला, ये मैं इसे उखाड़ के दिखाता हूँ आपको इस तरीके से। आप देखिए ये बाल इनका अभी भी सफ़ेद रह गया है ये, और ये नीचे से काला होता हुआ आ रहा है, नीचे से काला होता हुआ। तो अभी इनके करीब ज़्यादा नहीं है, पाँच परसेंट बाल रह गए सफ़ेद। वैसे तो आप देखिए पूरे पूरे जितने बाल आपको दिखाई दे रहे होंगे पूरे बाल, एक बाल देखो ये रहा इनका, ये ये भी सफ़ेद बाल है अभी, ये रहा, ये देखिए। बाकी आप इनको बालों को देखिए, इतने काले इतने घने हो गए हैं और एकदम बालों पर शाइनिंग भी आ गई है। अब इन्होंने क्या प्रयोग किया, आपको किस तरीके से इस तेल का, इस नुस्खे का प्रयोग करना है, आपको ये बताता हूँ। क्योंकि जब ये कहीं जाते थे तो इनको तरह तरह के डॉक्टर ये कहते थे कि आपके शरीर में विटामिन बी ट्वेल्व की कमी हो गई है। किसी ने कहा कि आपके अंदर आप अपनी डाइट को बढ़ाइए। इन्होंने तमाम तरह की डाइट का प्रयोग किया, तमाम तरह के आंवले का भी प्रयोग किया, तमाम तरह के तेल लगाए, डॉक्टरों से भी काफ़ी दिखाया, लेकिन इनको कहीं भी लाभ नहीं मिला। इनको दो महीने में ही इनको करीब पिचासी परसेंट फ़ायदा हुआ है दो महीने में। तो मैंने सोचा कि आपको इस नुस्खे का मैं बता दूं। तो आज मैं आपको बताता हूं आपको क्या करना है। तो वीडियो को पूरा देखना। अगर आपके पड़ोस में, रिश्तेदारों में या खुद आप भी परेशान हैं बालों से, सफ़ेद बाल नहीं आपके काले हो रहे हैं, या आपके बालों की ग्रोथ नहीं बढ़ रही है, बालों पर चमक नहीं आ रही है, आप मेहंदी लगा के, डाई लगा के काफ़ी परेशान हो गए हैं, तो आज मैं आपको घरेलू नुस्खा बताऊंगा और एक मात्र 20 या 25 रुपये का नुस्खा आपको बनेगा, ज़्यादा महंगा नुस्खा भी नहीं है। और आपको ये सरसों के तेल में आपको इसको लगाना है, ठीक है। तो बताता हूँ आपको उन्होंने क्या प्रयोग किया। तो दोस्तों, इसके लिए मैं आपको तीन जड़ी बूटी बताता हूँ। आपके बाल कितने भी सफ़ेद हैं, या आपके बाल की ग्रोथ नहीं होती है, या आपके बाल काफ़ी शाइनिंग कम हो गई है, कोई भी आपकी उम्र है, चाहे वो 10 साल उम्र है, 15 साल उम्र है, 20 साल उम्र है, 60 साल उम्र है, और आपने काफ़ी प्रयास कर लिए हैं, तो आप इन तीन जड़ी बूटियों को ज़रूर प्रयोग करना। मैं आपको तेल बताऊंगा, तीन जड़ी बूटियों से तेल कैसे बनाया जाता है, आपको प्रयोग कैसे करना है, ये सारी बातें मैं आपको बताऊंगा। इसीलिए वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखना, क्योंकि आप एक बार इस नुस्खे का ज़रूर प्रयोग करना। ये मैंने कई लोगों पे अप्लाई किया है और आपके सामने मैंने सबूत भी दिखाया, ये काफ़ी परेशान थे, इसीलिए मैं वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। देखिए, सबसे पहले आपके लिए एक जड़ी बूटी लेके आनी है, भृंगराज। ये भृंगराज जड़ी बूटी आपको पंसारी कहाँ से मिल जाएगी और ज़्यादा नहीं, आप पाँच रुपये की जड़ी बूटी लेकर आना केवल भृंगराज। तो ये भृंगराज इतनी रामबाण जड़ी बूटी है बालों के लिए कि आप जब इसका प्रयोग करोगे तभी आपको मालूम पड़ेगा। अब आपको क्या करना है, इस भृंगराज को पाँच रुपये की भृंगराज लेके आओगे जब, तो एक लेनी है आपको कांच की शीशी लेनी है आपको। ये बिल्कुल सूखी हो, इसमें पानी की बिल्कुल मात्रा ना हो, ये कांच की शीशी आपको लेनी है और इस भृंगराज को इसमें आपको डाल देना है इस शीशी में। अब जो दूसरी जड़ी बूटी है वो कौन सी लेनी है आपको, वो लेनी है आपको ये जटामांसी। ये आपकी जटामांसी है। जटामांसी भी ज़्यादा नहीं है, आप दस रुपये के ले आना पंसारी के यहाँ से। और जटामांसी, जटा मीन्स होता है बाल और मांसी मीन्स होता है मनुष्य, यानी जैसे मनुष्य के बाल होते हैं ना, उसी प्रकार ये जटामांसी की तरह, यानी मनुष्य के बालों की तरह ये ये जड़ी बूटी होती है। और ये बालों को इतनी जल्दी काला करती है, साथ ही ग्रोथ बढ़ाती है, साथ ही आपके बालों की जो चमक होती है घना कर देती है। तो आपको ये जो जटामांसी है इसको भी आपको इस तरीके से थोड़ा कूट काट के थोड़ा अच्छे से इसमें जो कांच की शीशी है इसमें आपको भर देना है इस तरीके से इसको।
और तीसरी जड़ी बूटी आपको लेनी है ये बरगद की जड़। ये बरगद की जड़ आपको लेनी है। बरगद का पेड़ आपको हर जगह मिल जाता है और आपको ना मिले तो पंसारी के यहाँ चले जाना और बरगद की जड़ आपको लेनी है। ये भी ज़्यादा नहीं, पाँच रुपये की ले आना। अब इनको भी आप इनको तोड़ के अच्छे से, इनको तोड़ के इस तरीके से बारीक बारीक तोड़ लेना आराम से, बारीक बारीक, और इस कांच की शीशी में आपको इस तरीके से आपको डाल देना है, इस तरीके से। तो तीन जड़ी बूटी बताई मैंने, पहली भृंगराज, दूसरी बताई मैंने जटामांसी और तीसरी कौन सी बताई मैंने आपको बरगद की जड़। तीनों को जब आप ले लोगे तो इसमें आपको मिलाना है फिर पचास ग्राम आपको मिलाना है मस्टर्ड ऑयल। आप अपनी आवश्यकता के अनुसार तेल को बढ़ा सकते हो। अगर लंबे समय तक तेल लगाना चाहते हैं तो तेल की मात्रा बढ़ा सकते हैं। तो मैं आपको बता रहा हूँ केवल पचास ग्राम आपको सरसों का तेल, जिसे मस्टर्ड ऑयल बोलते हैं, इसमें आपको इस तरीके से मिला देना है। इस तरीके से, इस तरीके से आपको इसमें मिला देना है। ये देखिए आपको तेल और, और इसमें मिलाना अच्छे से, तो इसमें आपको इससे तेल मिला देना है। अब इसको आपको प्रयोग कैसे करना है, आपको इसको करीब पंद्रह दिन तक आपको धूप में रख देना है। इसको, इस शीशी को बंद करके आपको पंद्रह दिन तक धूप में रख देना है। अब जब पंद्रह दिन तक धूप में रख दोगे, इसके बाद आपको इसको प्रयोग करना है। प्रयोग कैसे करना है आपको, देखिए आपके बाल, पूरे बालों में जे आप जैसे आप तेल लगाते हैं सुबह और शाम जब भी तेल लगाते हैं, नहाते हैं, उस तरीके से आपको बालों में तेल को लगाना है। साथ ही आपको रोज़ाना इसकी मसाज करनी है। अब मसाज आपको, अगर आप सप्ताह में दो दिन मसाज करते हो या डेली मसाज करते हो तो जल्दी आपके बाल, देखो अगर आपकी उम्र कम है, जैसे पंद्रह साल उम्र है या बीस साल उम्र है, है ना आपकी, तो आपके बाल जल्दी काले हो जाएंगे, क्योंकि उम्र का भी एक हिसाब होता है। लेकिन अगर आपकी उम्र पचास साल है, साठ साल है, तो आपको समय लगेगा, करीब मैं बता दूं आपको छः महीने आपको लग जाएंगे। और लेकिन आपकी अगर एज कम है तो आपको ये रिज़ल्ट करीब तीन महीने में आपको रिज़ल्ट आने लग जाएगा। लगातार आपको तीन से चार महीने आपको इसका प्रयोग करना है। लगातार मसाज आपको सप्ताह में दो दिन तो पक्का ही करनी है। अगर आप डेली मसाज करते हो तो इसके रिज़ल्ट आपको और अच्छे मिल जाएंगे। अब देखिए मैं आपको और क्या बता दूं, इसके साथ आपको तीन काम और करने हैं। आपको सबसे ज़्यादा अपनी डाइट में गाजर को बढ़ाना है, क्योंकि गाजर में विटामिन ए पाया जाता है जो बालों के लिए काफ़ी एक रामबाण है। तो पहला आप गाजर को बढ़ाइए। दूसरा आप शीर्षासन कीजिए। योगा जो होता है शीर्षासन का, आप किसी भी चैनल से सीख सकते हो। शीर्षासन आपको सिर के बल आपको खड़ा होना है, आपके अपनी टांगों को ऊपर करना है और सिर नीचे करना है। शीर्षासन करने से आपके शरीर में क्या होता है, जो हार्मोन्स होते हैं उनकी मात्रा बढ़ जाती है। साथ ही आपके बालों की तरफ जो पिगमेंट होता है, मेलानिन नाम का जो पिगमेंट होता है उसकी भी मात्रा आपके शरीर में बढ़ जाती है। तो जब आप पहली बात ये तेल का प्रयोग करना है, दूसरा गाजर का प्रयोग ज़्यादा से ज़्यादा करना है, तीसरा आपको शीर्षासन करना है। अगर आप मेरे इन तीन कामों को करते हो ना, आपके बाल कितने भी सफ़ेद हैं, आपके बालों की ग्रोथ नहीं हो रही है, आपके बालों की शाइनिंग घट गई है, आपके बाल घने नहीं हैं, आपके बढ़ नहीं रहे हैं, आप इसको नुस्खे को ज़रूर प्रयोग करना दोस्तों। आपके बिल्कुल ये रामबाण ये नुस्खा है सफ़ेद बालों को काला करने के लिए। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को लाइक करें और इस वीडियो को सभी के पास शेयर करें व्हाट्सएप में, फेसबुक पर, और अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।